सुपात्र दान का बड़ा ही महत्व है। सामान्य दान देने का अवसर आता रहता है, पर सुपात्र दान देने का मौका बहुत कम ही मिलता है। सुपात्र दान यानी पंच महाव्रतधारी साधु को संयम निर्वाह के लिए जो भी अपनी तरफ से बन पड़े वो दान देना सुपात्र दान कहलाता है। शुद्ध साधु ऐसे ही किसी के यहाँ से दान नहीं लेते हैं, उनके कुछ अपने नियम हैं। जो व्यक्ति इन नियमों का पालन करते हुए दान देता है उसका दान सुपात्र दान कहलाता है, और जो व्यक्ति इन नियमों का पालन नहीं करता वो सुपात्र दान से चूक जाता है और उसको मिला पुण्य बंध का अवसर होते होते रुक जाता है। तो अब जानते हैं वो कौन से कारण हैं जिससे हम पुण्य बंध के अवसर को अपनी ही नादानी से गवा देते हैं। पहला है मुनि के लिए ग्रहणीय वस्तु को सचित वस्तु के ऊपर रख देना। दूसरा है मुनि के लिए ग्रहणीय वस्तु को सचित वस्तु से ढक देना। तीसरा है भिक्षा के काल का अतिक्रमण करना। चौथा है अपनी वस्तु न देने की भावना से उस वस्तु को दूसरों की बतला देना। पांचवा है दूसरों को दान देते देखकर प्रतिस्पर्धात्मक भाव से दान देना। तो इन पांच कारणों से व्यक्ति पुण्य बंध के अवसर को गंवा देता है और सुपात्र दान से वंचित रह जाता है। कितने लोगों को सुपात्र दान देने का मौका मिलता है कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।